नमस्कार, डेली हल्ला डायरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर के छोले। इसको हमने बस एक घंटे से दो घंटे तक ही भिगोया हुआ है और ये बहुत ही अच्छे से फूल गया है। इसको हमने गर्म पानी में भिगोया हुआ था। हम रात को भिगोना भूल गए थे तो हम जल्दी से कर दिए इसको। तो इसको पहले हम बॉयल होने के लिए रख देते हैं कुकर में। तो मैंने यहाँ कुकर में डाल दिया है मटर को। अब हम इसमें डाल देते हैं एक ग्लास पानी और थोड़ा सा नमक। हम इसमें बेकिंग सोडा नहीं डालेंगे, ना ही कोई खड़े मसाले हम इसमें डालेंगे, क्योंकि हम तड़के के टाइम अपने खड़े मसालों का यूज़ करेंगे। अब हमने अपने कुकर को गैस पे चढ़ा दिया है। इसको हम मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच सीटी आने तक अच्छे से पकाएँगे, ताकि जो मेरे मटर हैं वो अच्छे से गल जाए। उसमें से छिलका निकलना चाहिए, दिखना चाहिए कि छिलका निकल गया है। तो इसमें चार से पाँच सीटी आ गई है कुकर में। तो इसको हम एक साइड रखते हैं, तब तक हम मसाला भूनते हैं। तो हम यहाँ पे कढ़ाई रख दिए हैं गैस पे। इसमें हम डालते हैं एक बड़ा चम्मच तेल। इसमें आप बटर भी डाल सकते हैं, वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग है, लेकिन जितना अच्छा ये सरसों के तेल में लगता है छोला, उतना अच्छा और किसी में नहीं लगता है किसी ऑयल में। तो तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। मेरा तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालते हैं कुछ खड़े मसाले। उसके लिए हमने यहाँ पे दो तेज पत्ता लिया हुआ है और एक बड़ी इलायची, चार पाँच काली मिर्च और दो छोटी इलायची और दो तीन लौंग ले लिया है। तो इसको हम थोड़ा सा भून लेते हैं। फिर इसमें हम डालते हैं जीरा और थोड़ा सा हींग। जीरा चटकने के बाद इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हमने दो प्याज ले लिया है। अब हम प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। फिर हम इसमें डालते हैं अदरक लहसुन, जो हमने कूट लिया है। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी ले सकते हैं। अब हम अदरक लहसुन को भी अच्छे से भून लेते हैं। हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर पीस लिए हैं, इसको हम डाल देते हैं।
अब इसमें हम डालते हैं सूखे मसाले। सूखे मसालों में मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर और यहाँ पे हम डालते हैं कश्मीरी लाल मिर्च। इससे कलर बहुत अच्छा आता है, ये तीखा बहुत ही कम होता है। यहाँ हमने कसूरी मेथी ले लिया है, इसको हम क्रश करते हुए डालेंगे और जो टुकड़े रहेंगे उसको हम फेंक देंगे। और इसमें हम डालते हैं दो चम्मच छोला मसाला। और यहाँ पे मैंने दो हरे मिर्च ले लिए हैं, इसको हम बीच से खोल लिए हैं, फाड़ दिए हैं बस, इसको डाल देते हैं। अब हम मसालों को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसमें से तेल सेपरेट ना होने लगे। मेरे मसाले से तेल अच्छे से सेपरेट हो रहा है। अब हम कुकर को अपने खोलते हैं और मटर को देख लेते हैं। हमारे मटर बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं। ये आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये दब के एकदम मैश हो जा रहे हैं। तो अब हम इसमें डालते हैं अपने मटर को और हम मटर को अच्छे से मसाले में मिक्स करेंगे और मसालों के साथ अपने मटर को हम एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। तो हमारे मटर में पानी बिल्कुल भी नहीं था, बहुत ही थोड़ा था, तो हमने डायरेक्ट डाल दिया। अगर आपके मटर में पानी ज़्यादा हो तो आप पानी को बाद में डालें, मटर भूनने के बाद। हमने इसको मसाले के साथ दो मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डालते हैं पानी। तो इसमें हम एक से डेढ़ ग्लास पानी डालेंगे। हमने यहाँ पे डेढ़ ग्लास भर के पानी डाला हुआ है, क्योंकि अभी ये कुक होगा 10 से 12 मिनट तक। अगर आपको बहुत पतली चाहिए तो आप और भी पानी डाल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ नॉर्मल ग्रेवी बना रहे हैं। तो हम इसको ढक के बार 10 से 12 मिनट तक छोड़ देते हैं और इसको अच्छे से कुक होने देते हैं। अभी हम इसी टाइम पे नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आपको ये ध्यान रखना है कि आपने मटर में भी पहले से नमक डाला हुआ है, तो आप इसमें बहुत ज़्यादा नमक ना यूज करें।
हमने इसमें नमक भी डाल दिया। अब इसको हम ढक के छोड़ देते हैं। तो ये 10 से 12 मिनट हो गए इसको पकते हुए। तो इसको हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए मेरा छोला बन के बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें डालते हैं हरा धनिया। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देते हैं और सर्व कर लेते हैं। तो मेरा छोला बन के बिल्कुल तैयार है। इसको हम थोड़ा सा हरे धनिया की पत्ती से गार्निशिंग कर देते हैं इसकी। तो ऐसे एक बार ज़रूर ट्राई करें छोला बना के मटर का। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास मेरे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें।